तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं mobile charger से इस एलईडी स्ट्रिप को जला रहा हूँ। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने जो है एक एडाप्टर बनाया है जिससे कि मैं इस एलईडी स्ट्रिप को जला रहा हूँ और कोई भी 12 वोल्ट का जो है लाइट मैं इससे जला सकता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फिर से मैं जो है mobile charger की सर्किट का यूज़ करके इस एलईडी स्ट्रिप को जला रहा हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने जो है इतनी सारी एलईडी स्ट्रिप्स को जलाने के लिए एक एडाप्टर बनाया है, जो कि सारे आइडिया आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं।
सो Hello friends, मैं आशीष आपका स्वागत करता हूं एक और नए और अमेजिंग वीडियो में। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब, मुझे कमेंट करके बताइए। और आप सभी को हैप्पी diwali. diwali आ रही है तो खूब मजे कीजिए, एंजॉय कीजिए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप जो है एलईडी स्ट्रिप को कैसे बिना उसके ड्राइवर के चला सकते हैं। जो उसका ड्राइवर आता है वो बहुत ही जल्द खराब हो जाता है। जैसे आपको मैं जो है दिखाता हूँ, कहाँ गया, यहाँ पर ये जो एलईडी स्ट्रिप है, ये जो सस्ती वाली एलईडी स्ट्रिप है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है सस्ती वाली एलईडी स्ट्रिप है और ये जो है साठ सत्तर रुपए में मिल जाता है। और ये जो है आप अगर लगाना चाह रहे हो तो ये जो है अच्छा लगता है, ऐसा बात नहीं है कि ये जो है खराब लगता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने जो है यहाँ पर इसको लगाया हुआ है, यहाँ पर बहुत ही अच्छा लग रहा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने जो है ये चश्मे का जो रो है यहाँ पर भी मैंने लगाया हुआ है और ये जो है काफी अच्छा लग रहा है। मतलब कि सस्ते में जो है डिसेंट सा ये लगता है, ऐसा बात नहीं है कि ये जो है खराब लगता है और ये जो है सस्ता भी आ जाता है। तो दोस्तों इसको मैं बताने वाला हूं कि आप जो है बिना इसके ड्राइवर के, मतलब कि खुद से इसका ड्राइवर बनाकर या फिर कोई जुगाड़ करके आप कैसे इसको जो है चला सकते हो। तो यहां पर मैं जो है आपको पांच तरीके बताने वाला हूं और जो है पांच में से तीन तरीका होगा जिसको कि आप mobile charger से चला सकते हो। तो आपके पास अगर पुराना mobile charger है तो उससे जो है आप इसे चला सकते हो। तो चलिए अपने पहले आइडिया की तरफ हम चलते हैं। दोस्तों यहां पर रहा हमारा पहला आइडिया। पहले आइडिया के लिए एक मिनट दोस्तों, पहले आइडिया के लिए हमें जो है दो कुछ इस तरीके के एडाप्टर चाहिए होंगे। अगर आपके पास पुराना कोई भी एडाप्टर है इस तरह के दो, तो आप जो है इसका यूज कर सकते हैं। तो चलिए इसको मैं बताता हूं कि आपको जो है कैसे इसमें जो है कुछ करना है और अभी मैं बता देता हूं, ठीक है। यहां पर जो है एक केबल होगा और इसमें भी एक केबल होगा। अगर आपके पास पुराना अगर पड़ा होगा तभी यूज कीजिएगा, नहीं तो अगर नया खरीदने जा रहे हो तो ऐसा नहीं करना है, क्योंकि केबल के दाम में तो आपको बारह वोल्ट का एडाप्टर मिल जाएगा जिससे कि आप जो है इसको इसको जो है डायरेक्ट लगा के चला सकते हो, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना, अगर आपके पास पुराना पड़ा हो तभी इस आइडिया को जो है आप जो है एग्जीक्यूट कीजिएगा, ठीक है। तो यहां पर हमें जो है दो अडेप्टर चाहिए होंगे। यहां पर मेरे पास पड़ा है इसीलिए मैं जो है आपको बता रहा हूं और आप जो है ऐसे यूज कर सकते हैं। तो इसमें से जो दोनों केबल निकलती है उसे जो है आगे से काट देना है और उसको जो है सीरीज में जोड़ देना है। चलिए मैं आपको जो है करके दिखा देता हूं।
तो दोस्तों यहाँ पर हमें क्या करना होगा कि दो यहाँ पर डेटा केबल लेने होंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो मेरे पास चार्जिंग केबल है या फिर डेटा केबल आप कह सकते हैं। इसमें जो है दो वेरिएंट आते हैं, एक में दो वायर होता है, एक में चार वायर होता है। तो ये जो दोनों है डेटा केबल है जिसमें कि चार वायर होंगे। तो इसको जो है हम कुछ इस तरीके से काट लेंगे और इसको काटने के बाद इसका ये माइक्रो यूएसबी वाला हटा देंगे। और उसके बाद यहाँ पर आपको मैं दिखा रहा हूँ, तो इसको जब आप काटोगे तो इसमें से जो है आपको चार वायर मिलेंगे और चारों वायर का हमें यूज़ नहीं है, हमें सिर्फ दो वायर का यूज है, क्योंकि दो वायर इसमें जो है डेटा ट्रांसफर के लिए होते हैं, दो वायर जो है इसको पावर देने के लिए होते हैं। तो यहाँ पर जो है हमें रेड और ब्लैक वाले वायर को रखना है और बाकी सबको हटा देना है। तो यहाँ पर मैं जो है देख रहा हूँ, तो यहाँ पर ग्रीन और व्हाइट जो है जो डेटा ट्रांसफर के लिए उसको मैं यहाँ पर निकाल देता हूँ और रेड और जो है हमारा ब्लैक जो वायर है वो मिला। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें जो है दो वायर की सिर्फ ज़रूरत है और दो वायर ही सिर्फ हमने यहाँ पे रखा है और यही काम हमें जो है दूसरे वाले डेटा केबल के साथ भी कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक वायर से जो है हमें दो वायर मिले हैं और दोनों जो है पावर के हैं और दोनों जो है लगभग सेम कलर के हैं, रेड और ब्लैक। तो अब हमें क्या करना है कि इन दोनों को सीरीज में करना है। तो एक का ब्लैक जो है दूसरे के रेड के साथ कनेक्ट कर देना है। आपको सीधा सीधा कुछ नहीं करना है, एक का ब्लैक दूसरे के रेड के साथ कनेक्ट कर देना है, यानी कि एक का जो है पॉजिटिव दूसरे के नेगेटिव के साथ कनेक्ट कर देना है, जैसा कि मैं यहाँ पर कनेक्ट कर रहा हूँ। और ये जो है बहुत ही ईजिली हो जाएगा, आप बहुत ही ईजिली कर लोगे। अगर आपके पास कोई भी पुराना डेटा केबल है तो उसका यूज आप कर सकते हो कुछ इस तरीके से। और यहाँ पर मैंने जो है कर दिया है और यहाँ पर मैं जो है टेप लगा देता हूँ। तो दो वायर आपस में कनेक्ट हो गए, दो फाइनली वायर हमें यहाँ पर मिलेंगे, एक रेड और एक ब्लैक, यानी कि एक पॉजिटिव का मिलेगा एक नेगेटिव का। अब हमें जो है दो mobile charger के एडाप्टर चाहिए होंगे और दोनों को हम जो है कुछ इस तरीके से पावर दे देंगे और दोनों में हम जो है अपने तैयार किए हुए डेटा केबल को कुछ इस तरीके से कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अब हमें यहाँ पर 10 वोल्ट के लगभग मिलना चाहिए। तो चलिए मैं आपको जो है एक बार मेजर करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर जो है मैं जो है कनेक्ट कर रहा हूँ मल्टीमीटर को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मल्टीमीटर में जो है स्विच नहीं ऑन है, स्विच ऑन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने जो है स्विच ऑन कर दिया है दोनों का और यहाँ पर अब जो है मल्टीमीटर में यहाँ पर 10 वोल्ट के लगभग आपको रीडिंग दिखाई दे रही होगी और इतना पे हमारा जो है एलईडी स्ट्रिप आराम से चल जाएगा। तो चलिए आपको जो है अब एलईडी स्ट्रिप मैं जो है जलाकर दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास जो है एलईडी स्ट्रिप है, तो इसको मैं जब यहाँ पर कनेक्ट कर रहा हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि कितने अच्छे से ये जो है ग्लो हो रहा है। तो दोस्तों अगर आपके पास ये एडाप्टर और ये जो डेटा केबल है ये पुरानी फालतू पड़ी हुई है तो आप इस आइडिया को एग्जीक्यूट कर सकते हो।
दोस्तों यहाँ पर आपने देखा कि आप कैसे दो एडाप्टर का यूज करके आप जो है अपने 12 वोल्ट की स्ट्रिप को चला सकते हो और ये जो है ठीक ठाक चलेगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। दूसरा आइडिया, दूसरा आइडिया पर मैंने तो है पूरा वीडियो बना रखा है दोस्तों। दूसरा आइडिया को जो है आप क्या कर सकते हो, ये थोड़ा पुराना आइडिया है इसलिए ये जो है पुराने mobile charger में काम करेगा। वो mobile charger जो कि जिसकी सर्किट जो है एकदम बेसिक सी होती थी, उसमें जो है एसएमडी कंपोनेंट्स नहीं लगे होते थे, तो उसका यूज कर सकते हो। आप कर क्या सकते हो, इस पर मैंने पूरी वीडियो बना रखी है। मैं आपको बता रहा हूं कि आप जो है ये वाली वीडियो ये वाली वीडियो देखकर आप पूरा स्टेप बाय स्टेप अगर फॉलो करते हो तो बहुत ही आसानी से जो है आप जो है एलईडी स्ट्रिप का एडाप्टर बना सकते हो, जिसका कि आउटपुट वोल्टेज जो है 12 वोल्ट होगा। तो दोस्तों इसमें करना क्या होगा, जो पुरानी mobile charger की सर्किट होगी उसको निकाल लेना है, उसमें से जो है zener diode को और उसके आउटपुट वाले कैपेसिटर को चेंज करना है। बहुत ही जो है आसान आइडिया है, आप अगर थोड़ा सा इलेक्ट्रॉनिक्स जानते हैं तो आप जो है इसको कर लोगे बहुत ही ईजिली। चलिए इसको भी मैं जो है थोड़ा सा करके दिखा देता हूं। वैसे पूरी वीडियो मैंने यहां पर डिटेल के साथ बना रखी है, उसको आप जो है जरूर देख लीजिएगा अगर आपको अच्छे से इसको करना है तो, ठीक है। तो चलिए मैं आपको जो है थोड़ा सा करके इसको दिखा देता हूं।
तो दोस्तों यहाँ पर हम एक जो है पुराना mobile charger लेंगे और ये जो mobile charger है उसका जो केबल है हम कुछ इस तरीके से यहाँ से काट लेंगे। तो यहाँ पर मैंने जो है इसे काट लिया है। अब यहाँ पर जो हमारा चार्जर है उसको हम जो है कुछ इस तरीके से ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि आपको कुछ इस तरीके की सर्किट दिखाई देगी। अब इस सर्किट में हमें थोड़ा सा कुछ बदलाव करना है। तो यहाँ पर जो है आपको दिखाई देगा कि एक जो है zener diode लगा हुआ है और ये जो zener diode है ये नौ वोल्ट का होता है। तो हमें करना क्या है कि इस zener diode का कोई भी एक लेग आपको हटा लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं इस zener diode का एनोड या फिर कैथोड कोई भी एक लेग यहाँ से आपको हटा देना है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने हटा दिया है।
और इसके बाद हमें जो है सेम वैल्यू का यानी कि 9 वोल्ट का एक और zener diode लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके एनोड और कैथोड को। तो यहाँ पर जो भी आपने निकाला है, जो भी लेग हटाया है, उसी की अपोजिट लेग यहाँ पर सोल्ड कर देनी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने जो है इसका कैथोड निकाला था तो दूसरे zener diode का एनोड मैंने यहाँ पर सोल्ड कर दिया है और हमें जो है एक फ्री कैथोड मिला, उसको जो है हमने जहाँ से निकाला था वहाँ पर लगा देंगे। तो चलिए उसको हम जो है लगा देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है लग चुका है और इसको हम जो है यहाँ पर सोल्ड कर देंगे। यानी कि हमने क्या किया, 9 वोल्ट का zener diode लगा हुआ था, उसके सीरीज में एक और 9 वोल्ट का zener diode लगा दिया बस। अब यहाँ पर आउटपुट वाला जो कैपेसिटर है यहाँ पर आप देख सकते हैं 25 वोल्ट 300 माइक्रोफैराड का है, तो उसको जो है हम चेंज करके यहाँ पर 25 वोल्ट और 1000 माइक्रोफैराड का कर देंगे। आप 1000 से ज़्यादा बड़ा आप जो है पच्चीस बाईस सौ का भी यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर हम जो है इस पे लगे हुए कैपेसिटर को निकाल दिया है और ये पच्चीस एक हज़ार वाले कैपेसिटर को यहाँ पर लगा देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने जो है लगा दिया है। अब ये जो है पूरी तरह से तैयार हो चुका है। अब चलिए इस पर जो है वायर कनेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने जो है वायर भी कनेक्ट कर दिया है। अब बारी है इसकी टेस्टिंग की। तो चलिए इसको जो है हम पावर देते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने जो है मल्टीमीटर में कनेक्ट किया है और यहाँ पर जो है बारह वोल्ट दिखाई दे रहा था और इस बारह वोल्ट पर आपका जो है ये हमारा एलईडी स्ट्रिप है काफ़ी अच्छे से चल जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने जो है एलईडी स्ट्रिप लगा रखा है सफ़ेद कलर का और ये जो है काफ़ी अच्छे से यहाँ पर ग्लो हो रहा है। और यहाँ पर जो है मैं दो तीन भी कनेक्ट कर देता हूँ तो ये जो है चल रहा है, लेकिन आप जो है इस पर एक से ज़्यादा लोड मत दीजिएगा क्योंकि ये जो है ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने जो है दो कनेक्ट कर दिया फिर भी चल रहा है, तीन कनेक्ट कर दूंगा तब भी चलेगा, लेकिन ज़्यादा देर तक नहीं चल पाएगा अगर बहुत ज़्यादा लोड देंगे तो। तो यहाँ पर ये जो है आइडिया ठीक है, पर बहुत ज़्यादा लोड के लिए ये ठीक नहीं है।
दोस्तों आपने देखा कि कैसे जो है आप पुराने mobile charger की सर्किट को 12 वोल्ट के एडाप्टर में बदल सकते हो। तो दोस्तों अब चलिए हम चलते हैं अपने तीसरे आइडिया की तरफ, और ये जो आइडिया होगा इसमें आपको जो है दो mobile charger की सर्किट चाहिए होगी, ठीक है। आप जो है किसी भी अपने mobile charger में से निकाल सकते हो, या फिर ये वाली जो सर्किट होती है ये आपको मार्केट में मिलती है, ठीक है। ये जो है बीस रुपए का एक जो है सर्किट आपको मार्केट में मिल जाएगी, और इन दोनों को लाना है, दोनों को किसी भी बॉक्स वगैरह में एक साथ रखना है और दोनों को जो है इनपुट देना है, और आउटपुट में दोस्तों आप जो है इसको सीरीज में कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है जी। इसके जो जो वायर्स हो गए आउटपुट के, इनके वायर्स को आपको सीरीज में कनेक्ट करना है। सीरीज में कनेक्ट करना अभी मैंने आपको बताया कि एक का पॉजिटिव दूसरे के नेगेटिव के साथ कनेक्ट करना है, और एक का जो है जो पॉजिटिव नेगेटिव बचेगा वहां से आपको जो है उन दोनों का वोल्टेज जो है कैलकुलेट करके मिलता है। तो यहां पर जो है ये सीरीज कनेक्शन होता है, तो इसी का यूज करके आपको जो है ये बनाना है और बहुत ही आसानी से बन जाएगा। और यहां पर आप देख सकते हैं कि मैं जो है इसको चला रहा हूं और बहुत ही अच्छे से ये जो है एलईडी स्ट्रिप चल रहा है। तो ये दोस्तों हो गया तीन आइडिया जिससे कि आप आप जो है अपने mobile charger से चला सकते हो। अब आपको जो है एकदम जेन्युइन तरीका बताता हूं जिससे कि आप जो है एक एडाप्टर बना सकते हो 12 वोल्ट का, और वो जो है जल्दी खराब नहीं होगा, वो जो है काफी आसानी से और काफी अच्छे से आपके जो है 10 मीटर 15 मीटर लंबे एलईडी स्ट्रिप को चला देगा। ये सब जो जो आइडियाज थे इसमें जो है आप सिर्फ एक एलईडी स्ट्रिप को अच्छे से चला सकते थे, उससे आगे जो है आप लगाओगे तो आपको जो है दिक्कत हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर जो हमारा जो ये चौथा आइडिया है वो है कि आपको जो है एक transformer चाहिए होगा, और transformer आप जो है सीधा 12 वोल्ट का ले सकते हो या फिर 606 का ले सकते हो। और 606 का transformer लेकर उसको जो है एक ब्रिज रेक्टिफायर और जो है कैपेसिटर लगाकर उसके एसी करंट को डीसी में चेंज कर सकते हो, और ये जो है आपका एक 12 वोल्ट का एडाप्टर बन गया। दोस्तों चलिए एक मिनट में मैं जो है इस आइडिया को फिर से जो है करके दिखा देता हूं। बहुत ही ईजी प्रोसेस है। यहां पर जो ब्रिज रेक्टिफायर बन रहा है उसकी मैंने पूरी वीडियो अपलोड की है, उसको जो है यहां पर देख लीजिएगा, क्योंकि इसमें जो है मेन कंपोनेंट वही होता है, डायोड से आपको ब्रिज रेक्टिफायर बनाना होगा। तो यहां पर इस वीडियो को देख लीजिएगा, आप बहुत ही आसानी से ब्रिज रेक्टिफायर बनाना सीख लोगे। तो चलिए एक मिनट में मैं आपको बता देता हूं कि इसे आप जो है कैसे बनाओगे।
तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि आपको जो है एक transformer लेना है, transformer में एक ब्रिज रेक्टिफायर बनाना है और उसके साथ कैपेसिटर को ऐड करना है। तो इतना काम यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने कर लिया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें से जो है 19 वोल्ट आ रहा है, जो कि 12 वोल्ट से ज़्यादा है। तो यहाँ पर हमें जो है एक वोल्टेज रेगुलेटर लगाना होगा और इसका जो नंबर है अठहत्तर बारह है। तो इसका जो है मैं यूज करने वाला हूँ ताकि हमें जो है एक फिक्स्ड वोल्टेज मिले। तो यहाँ पर मैंने इसे लगा दिया है। अब हमें आउटपुट में सिर्फ 12 वोल्ट मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको मैंने एक बॉक्स में कुछ इस तरीके से पैक कर दिया है और पीछे जो है एक प्लग लगा दिया है जहाँ से मैंने transformer के इनपुट के वायर को कनेक्ट कर दिया है। अब एक 12 वोल्ट के एडाप्टर से मैंने जो है इस वायर को निकाला है, उसको मैं जो है यहाँ पर लगा दूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सर्किट डायग्राम है ब्रिज रेक्टिफायर और कैपेसिटर लगाने का। अब यहाँ पर ये जो हमारा एडाप्टर है ये बनकर तैयार हो चुका है और यहाँ पर मैंने जो है एलईडी स्ट्रिप को कनेक्ट कर दिया और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है। इससे आप जो है बारह वोल्ट की और भी कोई भी लाइट जला सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पर जला रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इस सिक्स जीरो सिक्स transformer से बने हुए एडाप्टर से इतनी सारी लाइट्स को जला रहा हूँ और सिर्फ जो है एक ही transformer लगा हुआ है और इस एडाप्टर से ये जो है काफी अच्छे से जल रहा है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं।
दोस्तों यहाँ पे आपने देखा कि कैसे जो है आप transformer से एक 12 वोल्ट का बेहतरीन जो है अडेप्टर बना सकते हो और ये जो है बहुत ही अच्छा काम करेगा, ये जो है खराब नहीं होता है। अब चलिए दोस्तों मैं जो है लास्ट और जो है अपने पांचवा आइडिया की तरफ चलता हूं। तो ये जो आइडिया है इसे मैं जो है सेम चीज का कंपोनेंट का यूज करूंगा, ठीक है, सेम कंपोनेंट का, बस मैंने जो है transformer की साइज को छोटा कर दिया है। अगर आपको लग रहा है कि आपके आपका जो ये एडेप्टर है ये बड़ा हो गया तो आप जो है छोटा भी ये आप जो है transformer ले सकते हो, जैसे कि जैसे कि साढ़े चार जीरो साढ़े चार, ठीक है, कितना वोल्ट हो गया, अगर साढ़े चार जीरो साढ़े चार लेते हो तो चार चार आठ एक नौ वोल्ट हो गया, ठीक है, नौ।
9 वोल्ट के इस आउटपुट को बनाने के लिए हम जो है कुछ इस तरीके से transformer के साथ ब्रिज रेक्टिफायर और जो है कैपेसिटर कनेक्ट करेंगे। और कैपेसिटर कनेक्ट करने की वजह से होगा ये कि हमारा जो आउटपुट है वो जो है बढ़ जाएगा, लगभग 12-13 वोल्ट तक चला जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस बॉक्स में मैंने जो है transformer के प्राइमरी वाइंडिंग को यहाँ पर प्लग के साथ लगा दिया है और यहाँ पर सेकेंडरी वाइंडिंग से यहाँ पर ब्रिज रेक्टिफायर और कैपेसिटर कनेक्ट करके हमने आउटपुट के लिए वायर ले लिया है। अब यहाँ पर आउटपुट चेक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चौदह वोल्ट आ रहा है, जो कि लोड लगने के बाद जो है मैनेज हो जाएगा, बारह वोल्ट तक चला जाएगा। तो यहाँ पर जो है वोल्टेज रेगुलेटर लगाने की कोई जरूरत नहीं है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक जो है बारह वोल्ट की लाइट कनेक्ट की है और बहुत ही अच्छे से ये जल रहा है। अब इसको हम जो है पैक कर देंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे से पैक कर दिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो एलईडी स्ट्रिप है हमारी काफ़ी अच्छे से जल रही है।
लेकिन आप जो है इस पर भी एक आध एलईडी स्ट्रिप ही कनेक्ट कर सकते हो।
और यहाँ पर ये जो है बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाएगा। I hope दोस्तों आपको ये सारे आइडियाज पसंद आए होंगे और आप जो है एलईडी स्ट्रिप को आप जो है चला सकते हो इन सभी आइडियाज से। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप जो है मुझे कमेंट करके या फिर Instagram पे पूछ सकते हो। Instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जय हिंद, हैप्पी diwali, अपना और अपनों का ख्याल रखिए।